हेलो एब्रीवान वेल्कम टू स्मार्टेजुन आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ इंडियन ओयल कोर्परेशन लिम्टेड न्यू वेकेंसी 2022 के बारे में तो यहां पर नॉन एक्जेक्यूटिव की वेकेंसी निकाली गई है पाइप्लाइन डिविजन में जि आप लोग वीडियो को पूरा देखेगा यहां पर कंप्लीट जैन करी मैं आपको बताने वाली हूँ तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं तो आप यहां पर देख सकती हो यह इसकी डीटेल नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको इसके इंपॉर्टन डेट्स बता टालिगी है तो आप यहां पर चे कर सकती हो कौन-कौन से स्टीट में कितनी कितनी वेकैंसी यहां पर आउट की गई है इसमें हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस construction प्रोसेस के बारे में तो यहां पर जो आपका स्लेक्शन होने वाला है वह आपके रीटें टेस्ट की out रहन लाना होगा इसमें जो आपको बताये गए हैं जो आपका रिटेंट टेस्ट है उसमें आपको कौलिफाई करने के लिए 40% मार्च लाना होगा बाकी जो कट अफ जाएगा वो अलग से तो यह आपके स्लेक्शन प्रोसेस रहेंगे अगर यहां पर बात कर ले हम लोग इसके एक एक्जाम पैटन की तो इसका जो रिटेंट टेस्ट होने वाला इसका टेंटेटिव टेट 27 मार्च 2022 रखा गया है अगर रिटेंट टेस्ट की बात करें यहां पर एक्जाम पैटन की तो इसमें जो आपजेक्टिव टाइप के कोशन पुछ जाएंगे इसमें 100 कोशन रहेंगे अब्जेक्टिव टाइप के 75 यानि की 75 कोशन आपके रहेंगे जो आपके इंजिनियरिंग डिसिप्रीन है उससे कोशन पूछी जाएंगे डिप्लोमा लेवल के और 25 कोशन आपके जरनल आप्टिटूड और रिजनिंग जरनल इंग्लिस नमरिकल और जरनल नौलिज से पूछे जाएंगे अगर यहां पर बात कर ले टेक्निकल अटेंडेंट की क्या का यहां पर इसका एक्जाम पैटन है तो इसमें भी आपके 100 अब्जेक्टिव टैप के कोशन पूछे जाएंगे 75 कोशन आपके टेक्निकल डिसिप्लिन से पूछे तो यह आपके एक्जाम पैटन रहेंगे यहां पर कोई भी निगेटिव मार्की नहीं रखा गया है एक्जाम का जो टाइम है वो 90 मिनट बताया गया है 90 मिनट आपको एक्जाम डियोशन यहां पर दिया गया है पीडलूडी के लिए 120 मिनट यह टाइम रहेगा इसके अमरिकल एप्टिजूड की स्लेव उसकी बात कर लेतो है तो इसमें आपसे एलिगेशन और मिक्षर पूछी जाएंगे एडिया से कोशन रहेगा बैंकर्स दिसकाउंट यहां पर आपसे पूछा रहेगा डेसिमल और फ्रैक्शन आपसे पूछी जाएंगे बोर्ट से कोश लोगेथम भी रहेगा यहां पर प्रब्लेम और एजन श्चरक्ण ओंप श्किल तो इससे भी आपके पूछूर पूछ जाएंगे इसको आता है ratio and proportion, simple interest, profit and loss, simplification, time and distance से question यहाँ पर आप कराएगा, stock and share से question रहेगा, true discount से question रहेगा, volume and surface area से भी question पूछी जाएगे इसके अलावा pattern series and sequence से भी question रहेगा, order and ranking से question रहेगा, reasoning analogy से question पूछा गा, statement and assumption से question रहेगा, paper folding भी आप से पूछा बहेगा, shape construction भी रहेगा, statement and conclusion भी question कोछी जाएगे, scillozum भी रहेगा, alpha numeric series से भी question पूछा याँगा, sitting arrangement भी यहाँ पर आप कराएगा, cubes and cuboids भी पूछी जाएगे, artificial language से भी question पूछी जाएगे इसमें आपके calendar से भी question रहेगा, cause and effect भी पूछा जाएगा, clock से भी question रहेगा, blood relation भी पूछा जाएगा, coding, decoding भी रहेगा, critical path भी आपसे पूछा जाएगा, data sufficiency से भी question रहेगा next बात कर लेते हैं जर्ना English की तो इसमें tenses आपसे पूछी जाएगे, grammar से question रहेगा, synonym आपसे पूछी जाएगे, error correction रहेगा, vocabulary भी आपसे पूछी जाएगे, adverb से भी question रहेगा, subject, adverb, agreement से भी question पूछी जाएगे, unseen passage भी यहाँ पर आपका रहेगा, filling the blank से भी question रहेगा, article से भ बात करें जर्ना knowledge की तो इसमें आपके countries and capital से question रहेगा, general politics भी पूछाएगा, culture से question रहेगा, knowledge of current events इससे question रहेगा, geography आपसे पूछाएगा, history, sports से भी question रहेगा, science, invention and discoveries से question रहेगा, Indian and India and its neighboring countries से question रहेगा, budget and five year plan से question रहेगा, इसमें आपके current affairs भी पूछी जाएगे, जो की national और international दोनों के current affairs रहेगे, Indian constitution रहेगा, economy, banking and finance से भी question रहेगा, scientific research, economy से question रहेगा, important financial and economic news इससे भी आपके question पूछी जाएगे, next यहाँ पे जो आपके technical attendant के लिए जर्ना साइंस बोला गया है, तो जर्ना साइंस में क्या क्या topics आपसे पूछी जाएगे, आप यहाँ पे देख सकते हूँ, आप इसका screenshot ले सकते हूँ, इसमें जो जो topics आपको बतायागे है, इन सभी topics से आपके question पूछी जाएगे, technical attendant के लिए, तो यह सारे topics आपके पूछी जाने वाले है, जर्ना साइंस में technical attendant के लिए, next नहीं पर जो आपके discipline से question पूछी जाएगे, तो कौन कौन से discipline में क्या क्या topics रहेंगे, वो आप देख सकते हूँ, जैसे कि electrical engineering में क्या क्या topics आप से पूछा जाएगा, यहाँ पर आपको mention किया गया है, आप सभी इसका screenshot ले सकते हैं, इसके अलावा और जो भी discipline यहाँ पर mention किया गया है, उन discipline का भी syllabus इस PDF में available है, जैसे कि mechanical engineering और जिन्हो को आप हमारे telegram group से download कर सकते है, telegram group join करने का link आप लोगों को description box में मिल जाएगा, नेक्स यहाँ पर बात कर ले इसके eligibility की, तो सबसे पहले age limit के हम लोग बात कर लेते हैं, तो इसमें minimum age limit आपकी जो रहेगी वो 18 साल रहेगी, और maximum age limit यहाँ पर 26 साल रहेगी, आपकी जो cut-off के लिए आप से 3 year full time diploma मां आ गया है, अगर आपने diploma किया हुआ है, इन में से किसी भी एक discipline में जैसे कि mechanical engineering हो गया या फिर automobile हो गया, तो इन में से किसी एक discipline में आपने diploma किया है 3 year का, आप इसमें apply कर सकते हैं, जो यहाँ पर minimum percentage मां आ गया है, वो 55 मां आ गया है, तो 55% है आपक को जो discipline है, वो mention किया गया है, इन में से किसी भी एक discipline में आपने diploma किया हुआ है, आप इसमें apply कर सकते हैं, उसके बाद next जो vacancy है, वो आप देख सकते हैं, वो है technical attendant 1 के लिए, grade 1 की ये post है technical attendant की, जिसमें आप से 10th मां आ गया है, 10th के साथ साथ आपके पास ITI भी होना चाहिए ITI कौन कौन से trade में होना चाहिए, तो यहाँ पे trade की आपको पूरी list दी गई है, इन में से किसी भी एक trade में आपने ITI किया हुआ है, साथ में 10th किया हुआ है, तो आप इसमें apply करने के लिए eligible है, नेक्स्ट आप बात कर लें इसकी salary की, तो यहाँ पे जो engineer assistant की salary है, वो आप 25,000 से ले करके 1,5,000 तक आपको इसमें salary मिल सकती है, उसके बाद जो next post है, वो technical attendant 1 की है, जिसमें आपकी pay scale रहेगी 23,000 से ले करके 78,000, प्लस आपको यहाँ पे DAHRAI भी मिलेगा, इसमें apply करने के लिए जो application fee आप से माहीं गई है, general OBC EWS के एनेट के लिए 100 रुपए application fee रहे apply आपको इनकी official website पर जाके करना है, यह इनकी official website है, इस website पर जाके आप online आविदन कर सकते हैं, इसका form फिलप जो हो 24,12 से start हो गया है, और इसमें apply करने का last date जो है, वो 18 फरवरी 2022 रखा गया है, इसमें आपको written test के date के साथ साथ SPP test जो होने वाला है, उसका भी date मेंशन किया गया है, 1 April 2022, अगर आपकी कोई भी curious है, तो आप यहाँ पर reason wise email करके पूछ सकते हैं, यहाँ पर reason mention किया गया है, और साथ में आपको email id mention की गई है, तो यह है इसके बारे में complete जान करी, I hope कि आपको यह वीडियो helpful लगी होगी, वीडियो helpful लगी है, तो इस वीडियो को एक ल आपको यहाँ पर आपकोःड़ सकते है, तो अगर एको बारे में complete जान करोभी कोई है, तो ऑट यहाँ जा वीडियो है, तो यहाँ वीडियो।